इन्टरनेट इस फुल अफ प्रो साइंस, फेक नॉलेज, हाफ इंफोमेशन और प्रोपागेंड़ा, यौर क्वेस्ट ऑफ रलाइबल, ऑथेंटिक हेल्थ इंफोमेशन इंद्स है, तो सब्सक्राइब इस चैनल और हिट बेल इकन, और यू नेवर आफ तो अनिवेर अल्स सब्सक्राइब करने के कौन-कौन से फूड प्रोडक्ट से, बहुत बढ़िया, बहुत इंपोर्टन टॉपिक, राइट, हम बात करेंगे, एक एक करके, बहुत रारिस्ट और रारिस्ट से, कॉमनेस, कॉमनेस तक सारे बताएंगे आपको, एक चीज है, शायद आपने भी सब्सक्राइब कि वे stimulative कायाों ने सुनी होगी, बेरीस, बेरीस तो सुनी होगИ, लेकिन elderberry, elderberry क्या चीज है, मुझे भी नियु बता, elderberry है, ये फी एक तरीके की बस्टेंब लेक कलर की होती है, elderberries जी के इंप्लामेशन रोकने के लिए और कई सारी लाब स्टुडी में इनके या बात करें बैरी के अपस एक्स्ट्राक्ट जो है वो फ्लू वाइरस इसको ब्लॉक कर देते हैं और और स्टुडी इस पे हो रही है हो सकता है आगे चलके इन से इनके हल्प से फ्लू वैक्सीन और अच्छी फ्लू वैक्सीन बने तो बैरी जार वन गुड थेंग्स जो आपको कहानी चाहिए कौन सी बैरी यह एल्डर बैरी है बाकि सारी बैरी भी है तोक बाट देम अल्सो देन मश्रूम्स मश्रूम्स में कौन सा वाला बटन मश्रूम्स में सेलिनियम होता है बी वाइटामिन्स होते हैं सेलिनियम होता है यह हल्प करता है आपके इम्यून सिस्टम को बहुत सारे वेज में अगर आपके अंदर सेलिनियम कम है तो आपकी टेंडेंसी बढ़ जाएगी फ्लू या इंफेक्शन आपको होने का सो इम्यून सिस्टम हेल्दी रखने के लिए यह ति द्विचल की मैं इस यह क्तिक अफिस्य का फॉर है यह एक है और बड़या सा लपी अंटी अचिदेंन आपके जो हेल्धी रहने के द ज़रूर िए और इन्семत्व और इसस्मूधी और और आपको इस दूसरे अपने इम्यून सिस्टम के लिए इसको भी ले सकते हैं So that is one, Echai berries, then oysters, oysters सुना होगा, non-vegetarian type seafood हो गया Oysters के अंदर zinc होता है, zinc in them और zinc जो है उसके actual अंदर virus के fighting properties है Zinc में virus fighting properties हैं जो help कर सकता है viruses को और activate करने के लिए आपके blood vessels, blood cells, white blood cells को virus को मारने के लिए So that is very good, right? Zinc is very very active in also active in healing, wound healing Wound healing के लिए भी zinc बहुत काम आता है And then there is something watermelon, watermelon is very good, watermelon जोरदार है Refreshing भी होता है, उसमें ना सिरिफ it's refreshing, it has glutathion It has plenty of glutathion, it has plenty of citrulline, watermelon बहुत अच्छा होता है वह आपके immune system के लिए fight करने के लिए बहुत जोरदार होता है Right, so what you need to do is, you need to eat watermelon, right? Red pulp, जो red pulp रिंग के आसपास होता है रिंग के आसपास वहाँ पर जादा होता है जो रिंग के आसपास होता है वहाँ पर सबसे ज़्यादा glutathion होता है तो red pulp closely closely ज़्यादा खाया करें इसे बीच से नहीं खाया करें Right, wheat germ Wheat germ एक और ऐसा immune booster है जो के wheat germ के seeds है Wheat seeds Wheat seeds और wheat के plant है उसका जो एक part है जिसको germ कहते है उसके अंदर naturally बहुत बढ़िया zinc होते है B vitamins होते हैं, antioxidant होते है और यह एक अच्छा mixture Fiber भी है, protein भी है, healthy fat भी है और बाकि सारे vitamin भी है बहुत अच्छी चीज है यह आपके लिए इसमें भी आपका immune system बढ़िया करता है इसी किताद जो yogurt है, दही है वो actually probiotic है दही, obviously दही ले रहे हो तो low fat low low fat होगे, that is very good उसमें vitamin D है उसके अंदर fermented products like live active culture, bacterias है probiotics है, obviously that is very good for you, lactobacinus spinach हमने देखा है, popoy the sailor man spinach is the super food super food में folate होता है आपका iron होता है आपका DNA रिपेर करने के लिए बहुत अच्छा है, उसमें vitamin C है और antioxidants है तो spinach एक बहुत बढ़िया food है जो आप actually कच्छा भी खा सकते हो पका के खाते हैं जाथ तर लोग कच्छा और ये, even tea चाय में चाय जो, जैसे green tea, black tea, white tea कोई भी tea ले लो, इस tea में fighting properties होती है, polyphenols होते हैं, flavonoids होते हैं और ये free radicals को भी थोड़ा बहुत कम कर सकते हैं राइट, जाय हो चाहे वोग काफिटो और दीकाफो दोनों में होते हैं सो चाहे चाफिएट, सब्सक्राइब लोग ड़ जोप लोग को तो ती is good एवन शूट पिटेटों हो तिप उई बटतों में बटा कारोटिन होता है बटामीन ये होता है राइब ब्रॉकली आशकल बहुत चल रही है, इम्यून बूस्टर है, बिल्कुल है, इसमें क्या है, वितामिन ए है, वितामिन ए है, वितामिन सी है, ग्लुटा थयाउन है इसके अंदर, राइब इस वेरी गुड़ पर पूर प्रोटीन, जो पर बहुत जोरदार चीज है, उ उसके अंदर, ना सिर्फ skin infection को treat करने का, bacteria, virus, fungi, उसके benefit और भी ज्यादा है, benefit, garlic is actually a supplement, जो cholesterol कम करता है, heart के लिए भी अच्छा है, so immune system के लिए बहुत ही अच्छा चीज है, right, so garlic is very good, same goes for ginger, same goes for many other things like miso, which is like a Japanese, then chicken soup is also very good, chicken soup, आपके घर में बना हो, बहार का हो, उसमें, कुछ एक chemical होता है, carnosine, carnosine आपकी body को flu से protect कर इसलिए, जब flu हो जाता है, cold हो जाता है, chicken soup लेने से आप छीख हो जाते हो, जी हा, carnosine, अगर आप, जी हा, के store, store से भी जूप लेके आते हो, तो भी उसमें, same effect होता है, carnosine का, so desert matter, घर पर बनाने का time नहीं है, तो फिर भी आ अनार, pomegranate, pomegranate के अंदर भी बढ़िया से ingredients होते हैं, antioxidants होते हैं, जो के आपके immune system को boost करेंगे, bacteria virus और flu को fight करेंगे, और जैसे मैंने का अधरक है, अधरक जिंजर, अधरक तो बहुत जोरदार चीज है, अधरक भी important है, आपके body के antioxidants हैं, उसमें, उसके अंदर बहुत, इव और साथ में, nausea, vomiting, उल्टी को भी कम करता है, उसको चाय के साथ डाल के पी सकते हो, तो अधरक बहुत अच्छी, बहुत अच्छा system है, तो ये basic सारी चीजे होई, खाने पीने के जो actually अच्छी है, साथ ही इसके नीन important है, साथ ही इसके exercise important है, we have already talked about other things, जो ज़रूरी है आपक को cold flu से बचाने के लिए उन सब चीजों को अपने life में डालिये, activity करिये, exercise करिये, be physically active, right, बैठने के जगा खड़े रहिये, that's important, so, कोई सवाल है तो ज़रूर पुछे, we are here, thank you.